नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादे इंपर्टेंट होने वाली ओन यूबाउं के लिए जो दिल्ली पुलिस में सर्विस करना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे बड़ी बात आया हूँ आपके लिए ये नोटिफिक्सन अपने चैनल पर और ये एकदम पकी निवज़े दोस्तों मैं आपके लिए बिल्कुल प्रूफ के साथ मैं आगे चलकर व्यूडियो में दिखा हूँ तो आज हम आपको बता जाए सकते हैं आज ही अपलाई करें दोस्तों पोस् और सबसे बड़ी बात कहें कि यह भर्ति जो हो अल इंडिया के लिए होने वाली है मैं आप कहीं पर भी किसी भी स्टेट से आप लॉंग करते हैं तो आप इस भर्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं दोस्तों यह बहुत भड़ी अपडेट निकलकर आ रहे हैं मैं आपके इस पर गुवर्मेंट ट्रोल्स यह 27 और 32 है कैसे अब मैं आपके लिए आगे की वीडियो में बताऊंगा योगता दोस्तों ऑनली 12 पास और सबसे बड़ी बात की मेल और फीमेल दोनों ही भर्ति के लिए अपलाइक कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो में बने रहे हैं मेरे सबस्क्राइब जरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब जरू करने क्योंकि सबसे पहले सबसे जल्दी लेकर आता रहता हूं मैं आपके लिए जेनल नॉ दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम आचुके यहां पर भी सरकारी रिजल्ट का जो होमपेज है इस पर आप देख सकते हैं हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करके जाएंगे तो लेटेस्ट जॉब लेटेस्ट आप अपने मोब के जो online फॉर्म है वो उसकी notification जारी कर दिये 2020 में भरती होने बाली है तो दोस्तों आपे यसको कफिक कर लेते हैं और देखते हैं इसके अच्छा पता है दोस्तों आपके लिए को ऑफिसल जॉब मिलेगी आपको ऑफिसल बैठके केबल वर्क करना होगा पोस्ट के डेटा दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ 22 दिसमबर 2020 10-13 मरवाज 10-13 एम पर यह 22 दिसमबर आज ही यह पोस्ट अपडेट की गई है तो दोस्तों बहुत ही अच्छी खवर है यह शॉट इंफोर्मेशन में आपके लिए कुछ बता दूँ देलियो पुलिस और फाइनली रिलीज़ दी हेट कॉंस्टेबल वायरलेस और टेलीफोन ओपरेटर रेकूटमेंट 2019 बीस नोटिफिकेशन और इन्वाइट तो ऑनलाइन एप्लिकेशन फर्म पर पोस्ट अफ हेट कॉंस्टेबल ऑपरेटर वेकंसी 2020 तो दोस्तों यहां प पर टेलीफोन ओपरेटर का काम करना है और वायरलेस ओपरेटर का तो बहुत यह अच्छी दोस्तों आपके लिए तो दोस्तों इस भरती के बार में आपको कुछ डिटेल में बताने वाले हैं अब ही हम आपसे कुछ बात कर लेते हैं इंपोर्टेंट डेट्स के बारे में तो यहां पर आप देख सकते हैं इंपोर्टेंट डेट्स एप्लिकेशन विगन 28 12 2019 मतलब आज तारीख है 22 और 28 तारीख से आपकी जो है ऑनलाइन फॉर्म ऑनलाइन आब दना कर पाएंगे तो आपके जो फॉर्म विगन हो रहे हैं बो हैं 28 12 2019 मतलब 28 12 2019 से 28 दिसंबर 2019 से आ तो 28 दिसंबर 2019 से 37 जनबरी 2020 के बीच का जो समय होगा एक महिने के समय आपके लिए फॉर्म भरने के लिए दिये जा रहा है काफी अच्छा समय है लेकिन आप समय को वियर्थ ना करते हुए आप 28 से 29 तारीख दो दिन के बीच में अपना फॉर्म जो है फिलप कर लें तो द अभी तक नोटिफाइड नहीं किया गया है तो जब भी हमें पता चलेगा हम आपके लिए जल्दी से एक नई व्यूडियो बना कर और आपके लिए बता दी जाएगा अगरम आपके जल्दी ही बतायगा अभी तक कुछ किलियर नहीं किया गया है एप्लिकेशन फीस के बारे हम बात कर लेते हैं दोस्तों आपकेसिन फीस के बारे हम बात करें तो एप्लिकेशन फीस होगी जनरल OBC और EWS के लिए 100 रुपीश मतलब आप अगर जनरल OBC और EWS से संबन देता है कास्ट के हैं तो आपके लिए 100 रुपए देनी होगी और SC, ST और PH के लिए यह जो application fee है वो 0 रुपए मालब आपके कोई भी application fee नहीं देनी होगी और दोस्तों सबसे बड़ी बात है यहाँ पर कि female all category मालब आप किसी भी general, OBC, EWS, SC, ST, PH किसी भी category से आप संबन देता है और अगर आप female है तो आपके लिए कोई भी application fees नहीं देनी होगी पेमेंट मोड की बात करें दोस्तों तो आप E-CALAN, credit card, debit card और net banking के द्वारा आप अपना जो है इसकी application fee जमा कर सकते है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, vacancies detail है, total post 649 तो यहाँ पर head constable telephone operator और wireless operator की 649 पोस्त पे recruitment के लिए जो दिल्ली पुलिस ने अपनी website पे notification जारी की है तो यहाँ पर post का नियम है दोस्तों, head constable operator, total post है 649 और age limit की बारे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, detail मों बताऊंगा age limit है दोस्तों आपकी 18-37 year for general, अगर आप general category की हैं तो आपके लिए age limit 18-37 साल होना जरूरी है मतलब 18 से कम नहीं होना चाहिए और 17 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए बहीं पर दोस्तों 3 साल का relaxation मिलता है OBC candidate के लिए other backward cast के लिए इनके लिए 18-30 साल के लिए इस भास्ते के लिए apply करने के लिए age limit है मतलब जो candidates OBC से बिलोंग करते हैं उनके लिए 18-30 साल तक apply कर सकते हैं तो और दोस्तों SC और ST के candidates के लिए 18 से age limit होगी 18-32 साल तो अगर आप SC-ST से सम्मझने थे हैं SC-ST category हैं तो आपके लिए 18-32 साल की age limit मिलेगी है मतलब आप 32 साल तक इस भास्ते के लिए from apply कर सकते हैं अभी बात कर लेते हैं दोस्तो eligibility की तो eligibility की बात करें दोस्तों तो देख सकते हैं आप 10 प्लस 2 intermediate exam with science math as subject English होने चाहिए आपके पास में तो दोस्तों आपके लिए केबल 12th पास होने जरूरी है with science और math और English तो आपके लिए science math और English होने जरूरी है और अगर 12th पास है तो आप इस भरती के लिए apply कर सकते हैं कि दूसरी बात दोस्तों है यहां पर English word typing speed तो यहां पर आपकी सबसे बड़ी बात आपकी है यहां पर आपकी एक टैपिंग का भी टेस्ट लिया जाएगा तो आपकी जो टैपिंग का टैस्ट होगा उसका mode होगा English तो English की टैपिंग दोस्तों काफी सरल होती है ज्यादा की इंप्रेशन करना पड़ेगा मनलब इसके लिए एक हजार वर्ड नहीं समझना एक हजार की मैं आपके लिए थोड़ा से डिटेल नों बताता हूं जैसे हमें लिखना है MAN MAN अगर आपने MAN लेखा तो एक की नहीं होगी तो तीन की हो जाएंगे MAN तो यहाँ पर आपको 15 मिनट में एक हजार की इंप्रेशन करना पड़ेगा तब आप हो जाएंगे PASS तो दोस्तों यहाँ बात कर लेते हैं मेली पुलिस हेट कॉंस्टेबल कैटेगरी वाइस वेकेंसी डिटेल तो दोस्तों यहाँ बात कर लेते हैं मेल और फिमेल और यहाँ पर जनरल और यहाँ पर कास्ट दी गएंगे तो दोस्तों जो मेल उमिद्बार होंगे जनरल के उनको 119 पोस्ट होंगी के मेल के लिए 44, OBC के मेल कैंडिडेट्स के लिए 103, SC के मेल कैंडिडेट्स के लिए 84, ST के मेल कैंडिडेट्स के लिए 55 पोस्ट होंगी टोर्टर पोस्ट होंगी दोस्तों 435 मतलब 649 मैंसे 435 पोस्ट होंगी मेल की और फिमेल की पोस्ट होंगी दोस्तों 214 तो अगर आप general category के हैं तो आपके लिए female के लिए male होंगे female के लिए post होंगे आपकी 74, EWS के लिए 21, OBC के लिए 50, SC के लिए 42 and HD के लिए 27, total होंगे आपकी 214 तो दोस्ते हाँ पर physical eligibility की दिया हुआ है tentative यह height होगे आपके 155 cm फर male के लिए और female के लिए होगे 157 cm चेस्ट यह दिया हुआ है running होगे आपके 1600 मिटर 7 मिनिट में 800 मिनिट में होगे मैं लाओंगे तो दोस्तो आगे के जनकारी के लिए मैं आपके लिए लेके चलता हूँ तो दोस्तो यह वीडियो आप कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूब बताईए कि बहुत अच्छी नहीं हुजए आपके लिए अगरे वीडियो पसंद आईए तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक केमेंट औ तो दोस्तो चलिए कर फिर मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ में तब तक लिए नमस्कार जैहन चैवारत